हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और इस लॉकडाउन में या कोरोना में आप अपना ख्याल रख रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं chapter 1, class 8 history chapter 1, when where and how. Friends, class 8 history chapter 1 का तो मैंने Video पहले भी बनाया हुआ है, लेकिन वो किसी प्राइवेट पब्लिकेशन का था, दूसरे पब्लिकेशन का था, वो आपका था New Longman Vistas का था। आप तो जानते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स में, वो भी सिक्स टू एट में बहुत सारी प्राइवेट बुकें चलती हैं, तो ऐसे तो social science यानी एसएसटी की भी बहुत सारी प्राइवेट बुक्स हैं। तो New Longman Vistas, इसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। आप अगर उसको देखना चाहते हैं, कोई भी देखना चाहता है तो वो तो अपलोडेड है, उसको आप देख सकते हैं। कुछ हेडिंग हर किताबों में मिलती जुलती हैं, कुछ पॉइंट्स हर किताबों में मिलते जुलते हैं, बस एक या दो हेडिंग की जहाँ तक बात है वो अलग अलग डिफ़र रहता है। हाँ, एक्सरसाइज डिफ़र रहते हैं, बाकी चीज़ें डिफरेंट रहती हैं, लेकिन जो मैटर होता है वो सब के सब में NCERT से ही लिया जाता है और मैटर में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता। हाँ, हेडिंग भले हो सकती है, सेंटेंस अलग अलग टाइप से लिखे जा सकते हैं, एक्सरसाइज क्वेश्चंस अलग से दिए जा सकते हैं, लेकिन जो मेन जो मेन आपका कंटेंट है, जो मेन कोर है सिलेबस का या चैप्टर का, वो NCERT से ही प्रेस्क्राइब होता है और राइटर जो प्राइवेट पब्लिकेशंस के लिखते हैं वो भी उसी बेसिस पे लिखते हैं। तो आज मैं आपको जिस चैप्टर का एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ वो चैप्टर आपका फर्स्ट है when where and how, और वो आपका है Time tales पब्लिकेशन से। Time tales नाम से एक बुक चलती है, ठीक है। थंबनेल में आपने उसको उसका पिक देखा होगा, यहाँ भी मैं शेयर कर दे रहा हूँ, तो उससे आज मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। तो चलिए बिना किसी लेट के हम उसे एक्सप्लेन करते हैं। और हाँ, आप इस Video को पूरा देखिएगा, क्योंकि कंप्लीट Video देखेंगे तो ही आप इन चीज़ों को समझ पाएंगे। और Video देखने के बाद लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आप जब सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, तो इससे हौसला बढ़ता है और हमारा चैनल भी ग्रो होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ आपकी जो फर्स्ट पैराग्राफ उसमें दिया है कि History को हम स्टडी के तौर पे, अगर हम History का स्टडी करना चाहते हैं तो हमें इसको डिवाइड करना पड़ता है, क्योंकि History कोई छोटी मोटी चीज़ तो है नहीं। 2021 चल रहा है तो ज़ीरो से लेके 2021 तक स्टार्ट हुआ होगा, तो उससे पहले भी दुनिया थी, उससे पहले भी सिविलाइजेशन थी। और इंडस वैली सिविलाइजेशन जो कि वर्ल्ड की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन में से एक है, वो तो जीसस क्राइस्ट के पैदा होने से, यानी उनके बर्थ डेट से 2000 या 2.5 थाउजेंड ईयर्स पहले की थी। तो इतना लंबा चौड़ा टाइम गैप को हमको पढ़ना है तो इसको डिवाइड करके ही पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो चीज़ें समझ में नहीं आती हैं। तो हिस्ट्री को जो डिवाइड किया जाता है वो थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, ancient history, medieval history and modern history. Ancient history का जो टाइम आपका है वो आपका ज़ीरो से लेकर के और सेवन हंड्रेड या एट हंड्रेड तक है। और मीडि-, मिडिवल हिस्ट्री का जो आपका टाइम है वो एट हंड्रेड या नाइन हंड्रेड से लेकर के, ठीक है, और आपके सिक्सटीन हंड्रेड तक है। फिर आगे चल कर के मिडिवल हिस्ट्री को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता है, pre medieval and post medieval. जहाँ तक प्री मिडिवल की बात है तो सेवन हंड्रेड से लेकर के और जो ट्वेल्व हंड्रेड, हंड्रेड तक का टाइम है उसे हम कहते हैं प्री मिडिवल। और ट्वेल्व हंड्रेड के बाद से लेकर के और सिक्सटीन हंड्रेड तक, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी यानी ब्रिटेन के इंडिया में आने तक सिक्सटीन हंड्रेड तक का जो टाइम है उसे पोस्ट मिडिवल टाइम कहते हैं। अब आपको जो अगला हेडिंग है वो है आपका the modern period in India. तो स्टूडेंट्स, क्लास सेवन में आप लोगों ने मिडिवल हिस्ट्री के बारे में तो ज़रूर पढ़ा है और क्लास सिक्स में आपने एंशिएंट हिस्ट्री के कुछ एलिमेंट्स को पढ़े, कुछ चैप्टर्स को पढ़े, लेकिन क्लास एट में ये जो आपका चैप्टर है वो उसमें मॉडर्न पीरियड से वो शुरू हो रहा है। वो जो आपका चैप्टर है, ठीक है, उसमें मॉडर्न हिस्ट्री की चीज़ें हैं, ठीक है, यानी ब्रिटेन वाले जब इंडिया में आए या बहुत सारे यूरोपियन ट्रेडर जब इंडिया में आए, उन्होंने यहाँ से बिजनेस करना स्टार्ट किया और धीरे धीरे ब्रिटेन ने कैसे इंडिया पे कब्ज़ा कर लिया, हमको स्लेव कर लिया, तो वही सब चीज़ें आप इसमें पढ़ेंगे। तो मॉडर्न पीरियड से जुड़ी चीज़ें आपको पढ़नी है। इसलिए जो फर्स्ट हेडिंग आपकी बुक में दिया हुआ है वो भी यही कह रहा है, the modern period, period in India. इसमें जो दिया मैं आपको समझा रहा हूँ, आप इसको अच्छे से समझिएगा। इसमें कह रहा है कि मॉडर्न पीरियड जो इंडिया में शुरू होता है वो स्टार्ट कब से होता है, उसकी एक्चुअल स्टार्टिंग कब से मानी जाती है। तो जो मुग़ल एम्पायर था, जो मुग़ल, अ, बादशाह थे, जो मुग़ल शासक थे, उनका जब डिक्लाइन होना शुरू हुआ, वो जब ख़त्म होने शुरू हुए, तो उसके बाद से मॉडर्न पीरियड का आपका स्टार्टिंग हो जाता है। क्योंकि जब मुग़ल आपके, जब वो उनका डिक्लाइन होना शुरू हुआ तो ऐसे बहुत सारे आपके इंडियन स्टेट्स थे, ठीक है, ऐसे बहुत सारे हिंदू राजा थे जो कि फ्री होना चाहते थे, उनमें से बहुत से पहले ही फ्री हो चुके थे और ये भी फ्री होना चाहते थे। तो जैसे ही मुग़ल डि-, औरंगज़ेब जब मर गया, औरंगज़ेब के मरने के बाद कोई बहुत ही पावरफुल किंग या पावरफुल बादशाह मुग़ल एम्पायर में नहीं रहा। उसके बाद जितने भी सारे के सारे वीक ही हुए, ठीक है, कमज़ोर राजा ही हुए, ठीक है, कोई बहुत पावरफुल राजा नहीं हुआ। तो धीरे धीरे जो भी आपकी इंडियन स्टेट्स थी, जैसे राजपूत थे, मराठा थे, शिवाजी मराठा थे, उसके बाद से हैदराबाद के निज़ाम थे, बंगाल के नवाब थे, उड़ीसा के किंग थे, ये सब धीरे धीरे गुजरात के किंग थे, ये सब धीरे धीरे करके क्या होने लगे, फ्री होने लगे, ठीक है।
तो इसी को डिसेंट्रलाइजेशन कहते हैं। यानी मुग़ल वालों ने जो पूरा का पूरा इंडिया पे जो कुछ समय के लिए कब्जा किया हुआ था, ठीक है, अपने अंडर रखा था राजाओं को, वो धीरे धीरे डिसेंट्रलाइज होने लगे। यानी अपना जो स्टेट था, अपना जो राज्य था, वो फिर से फ्री कराने लगे और वो फ्री हो गए, यानी अब वो मुग़ल एम्पायर के अंडर नहीं रह गए। इसके बाद आपकी बुक में क्या दिया है, जब मुग़ल एम्पायर डिक्लाइन हो रहा था और बाकी जो इंडियन स्टेट से हिंदू राजा थे, बाकी राजा थे, वो धीरे धीरे जब फ्री अपने आप को कर रहे थे, वो इंडिपेंडेंट हो रहे थे, तो उसी समय लगभग ये सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास की बात है, तो उसी समय यूरोपियंस ने इंडिया आने का सी रूट खोज लिया था। यानी सी के रास्ते, समुद्र के रास्ते इंडिया आने के लिए उनको सी रूट मिल गया था। ठीक है, अब आपके मन में ये क्वेश्चन उठ रहा होगा कि सी रूट खोजने की क्या ज़रूरत थी जब बाई रोड हम आ सकते थे। तो इसका जवाब आगे आपके इसी चैप्टर में दिया हुआ है। एक आपका शहर था कॉन्स्टेंटिनोपल, जो बेजेंटाइन, बजेंटियम, जो बेजेंटियन एम्पायर का कैपिटल था। ये बेजेंटियन जो एम्पायर था आपका, ये था आप, ये ओल्ड रोम का नाम था। ठीक है, ओल्ड रोम का नाम था ये। तो तुर्क यानी जो मुस्लिम थे तुर्किस्तान के, जो तुर्क यानी कि मुस्लिम थे, उन्होंने जब कॉन्स्टेंटिनोपल पे कब्जा कर लिया, ठीक है, और वहाँ के चर्च वगैरह तोड़ना शुरू कर दिया, वहाँ से लोगों को मारना काटना शुरू कर दिया, तो ये धीरे धीरे वो जो पूरा आपका एरिया था, ठीक है, क्योंकि तुर्की आपके सेंट्रल एशिया से सटा हुआ है, ठीक है, और यूरोप से जब आप चलते हैं इंडिया में आने के लिए बाई रोड, तो टर्की को क्रॉस करके ही आना पड़ता है, क्योंकि टर्की से इधर आपका यूरोप स्टार्ट हो जाता है और टर्की से इधर आपका एशिया स्टार्ट हो जाता है। तो टर्की एक बहुत ही मिडिल जंक्शन था, आप कह सकते हैं कि बहुत ही एक सूटेबल रास्ता था। टर्की से आप क्रॉस होते थे तो आप मिडिल ईस्ट में आते थे। मिडिल ईस्ट का मतलब कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ठीक है, कजाकिस्तान, ये जो आपके सिटीज़ हैं इनको सेंट्रल एशिया कहा जाता है। फिर इनसे, फिर इन सबसे होके आप अफ़गानिस्तान आते हैं, पाकिस्तान आते हैं और फिर इंडिया में आपका आना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो पहले के टाइम में जो बिजनेस हुआ करता था वो इसी रास्ते हुआ करता था। सिल्क रूट शायद आपने पढ़ा नहीं होगा या आप पढ़ेंगे इसमें आप, तो सिल्क रूट क्या था कि चाइना से लेकर के यूरोप तक रेशम बेचा जाता था, सिल्क के कपड़े बेचे जाते थे जो कि रोमन्स को बहुत पसंद थे। तो वो सिल्क के कपड़े आपके चाइना से होकर के फिर आपका लद्दाख होते, फिर उस रास्ते फिर आपका ये अफ़गानिस्तान होते, ठीक है, और तुर्की के रास्ते फिर आपका यूरोप जाता था।
ठीक है, तो ये सब चीज़ें थी। तो कॉन्स्टेंटिनोपल पे जब अधिकार हो गया तुर्कों का, तो तुर्कों ने वो रास्ता ब्लॉक कर दिया और वहाँ से आने जाने वाले बिजनेसमैन से भारी हैवी टैक्स वसूलने लगे और वहाँ से सामान जब जाता था तो ये लूट भी लेते थे। तो इस रास्ते यूरोपियंस जो क्या थे वो मजबूर हो गए कि किसी दूसरे रास्ते इंडिया में आने के लिए और अपना बिजनेस करने के लिए। ठीक है, तो जब उनको सिक्सटीन्थ सेंचुरी के आसपास जब उनको सी रूट मिल गया, रास्ता मिल गया, ठीक है, और ये सी रूट खोजने वाला कौन था आपका, तो वास्को डी गामा था। वास्को डी गामा ने जब खोज लिया तो वास्को डी गामा आपका पुर्तगाली था, पोर्टुगीज था। तो वो जब अपने कंट्री में गया तो वहाँ के लोगों को बिजनेस करने के लिए उसने इंस्पायर किया। तो धीरे धीरे वो सब अपना बोट लेकर के, अपने जहाज़ या नाव लेकर के आए और इंडिया में बिजनेस करना शुरू किए। इंडिया में सबसे पहले आने वाले पोर्टुगीज थे, उसके बाद से डेनमार्क वाले भी आए, फ्रांस वाले भी आए, ब्रिटेन वाले भी आए। और ब्रिटेन वाले ज़्यादा दिन तक रहे, उन्होंने यहाँ पे कब्जा भी कर लिया। अब आपके बुक में ये बता रहा है the modern period in the world, कि जिस समय मॉडर्न पीरियड स्टार्ट हो रहा था या जिस समय ब्रिटेन या यूरोपियन पावर्स इंडिया में बिजनेस करने का प्लान बना रहे थे, तो उस टाइम यूरोप काफ़ी बदल चुका था, यूरोप काफ़ी चेंज हो चुका था। यूरोप चेंज क्या हुआ था, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पहले शुरू से, पहले के ज़माने से ही जो गवर्नमेंट का सिस्टम हुआ करता था वो कौन सा सिस्टम हुआ करता था, तो राजा का सिस्टम होता था, मोनार्की सिस्टम होता था, मोनार्की और अरिस्टोक्रेट सिस्टम होता था। मोनार्की सिस्टम में जो कंट्री का मालिक होता था वो राजा होता था, और राजा जो भी बोलता था वही लॉ होता था, वही कानून होता था। राजा के खिलाफ किसी को बोलने का पावर नहीं था। ठीक है, किंग को, राजा को आप क्रिटिसाइज नहीं कर सकते थे, उसकी आप आलोचना नहीं कर सकते थे। तो यूरोप के लोग ये मोनार्की सिस्टम से परेशान हो चुके थे। और 1789 में जब आप क्लास नाइन्थ में जाएंगे तो आप फ्रेंच रेवोल्यूशन पढ़ेंगे। तो 1789 में लोगों ने क्या किया कि सबसे पहले फ्रेंच वालों ने रिवोल्ट किया, वहाँ के राजा को हटा दिया, मार दिया, और वो अपने कंट्री को रिपब्लिक कर लिया या डेमोक्रेटिक कर लिया। जैसे इंडिया आज डेमोक्रेटिक कंट्री है, वैसे फ्रांस भी उस समय डेमोक्रेटिक हो गया था। तो इन सब की तैयारी, ये सब चीज़ें एक दिन में नहीं हुई, इन सब की तैयारी कई सालों से चल रही थी। तो सिक्सटीन्थ या सेवनटीन सेंचुरी से ही मोनार्किज्म को, मोनार्की सिस्टम को पूरे यूरोप से हटाने के लिए तैयारी स्टार्ट हो चुकी थी। उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें थीं जिसने यूरोप को तैयार किया मोनार्किज्म को हटाने के लिए, उसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, रेनेसां और नेशनलिज्म। तो अगली हेडिंग आपकी है renaissance, R E N A I double S A N C E. Spelling थोड़ी सी टेढ़ी है, प्रोनाउंसिएशन भी इसका थोड़ा सा अलग है, रेनेसां। तो आइए समझते हैं रेनेसां क्या है।
रेनेसां का आपका मतलब होता है रिवाइवल, रिवाइवल ऑफ कल्चर या अवेकनिंग ऑफ कल्चर। जैसे किसी कल्चर को, सभ्यता को फिर से वापस लाना, फिर से उसको यूज़ में लाना, फिर से लोग उसको मानने लगे, ठीक है, किसी ट्रेडिशन को, परंपरा को, कस्टम को फिर से ले आना या किसी चीज़ को फिर से जगाना, रीअवेकनिंग ऑफ कल्चर इसे कहा गया। आपकी बुक में बहुत ज़्यादा डिटेल में तो नहीं दिया है, लेकिन इस चीज़ को जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं अलग से आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ, उसको आप ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। हुआ ये कि जिस बेजेंटाइन एम्पायर की मैं बात कर रहा था, ठीक है, वो 335 से स्टार्ट हुआ और 1435 तक वो था, यानी इतने ड्यूरेशन में 1435 तक ईयर्स तक जो है कि इसमें किसका कब्जा रहा, तो रोमन एम्पायर का कब्जा रहा, ग्रीक का भी कब्जा रहा। 1435 के आसपास कॉन्स्टेंटिनोपल जो उसकी कैपिटल थी बेजेंटियम एम्पायर की, उस पर तुर्कों ने यानी मुस्लिमों ने अटैक कर दिया और मुस्लिमों ने उसको कब्जा कर लिया। फिर वहाँ जितने कल्चरल एक्टिविटीज़ थी या जो भी कल्चर के सिंबल्स थे, जैसे कि चर्च हो गया आपका, जो भी प्रेयर वगैरह होता था, या क्रिश्चियन रिलीजन से जुड़ी हुई जो भी चीज़ें थीं, उनको मिटाना चालू किया, उनको जलाना चालू किया, उनको हटाना चालू किया। तो धीरे धीरे क्या हुआ कि जो भी वहाँ पे ग्रीक रहते थे, जो रोमन रहते थे, वो अपनी जान बचा करके दूसरे कंट्रीज़ में भाग गए, चले गए। वो पूरा का पूरा जो इलाका था वो तुर्कों के कब्जा में हो, कब्जे में हो गया और तुर्कों ने एक नया नया एम्पायर बनाया, ओटोमन एम्पायर या उस्मानी साम्राज्य, जो कि वो मुस्लिम डोमिनेटेड आपका ये एम्पायर था, ठीक है। तो फोर्टीन तो लगभग फिफ्टींथ या सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास जो ग्रीक कल्चर के लोग या जो रोमन कल्चर के लोग थे, जो लैटिन लैंग्वेज बोलते थे, ठीक है, उन्होंने धीरे धीरे अपने चीज़ों को समेटना शुरू किया और अपनी जो कल्चर थी, जो ग्रीक कल्चर था, जो रोमन कल्चर था, जो उसके सिंबल्स थे, जो उसकी स्टोरीज थी, जो उसके पोइट्री थी, जो उसके नॉवेल्स थे, जो उसके ड्रामास थे, जो भी उनका कल्चर से रिलेटेड या कस्टम से रिलेटेड जो भी सिंबल्स था, उनको फिर से रिवाइव करना चालू किया। और जो राइटर्स उस ज़माने के थे, स्टोरी लिखने वाले, पोइम लिखने वाले, उन्होंने ग्रीक कल्चर के बारे में और रोमन कल्चर के बारे में खूब लिखना शुरू किया। जो आर्टिस्ट थे, जो पेंटर थे, उन्होंने ग्रीक कल्चर और रोमन कल्चर की पेंटिंगें बनानी शुरू की, ठीक है, ऑटोमन एम्पायर के आसपास के इलाकों में। तो धीरे धीरे जो कल्चर ख़त्म हो रही थी वो कल्चर फिर से जग गई। वो लोगों के जो सेंटिमेंट, जो लोगों के सेंटिमेंट्स थे, जो घायल हुए थे, जो लोग मन ही मन अपने आप को कोस रहे थे कि हमको वहाँ से भगा दिया गया और मुस्लिम साम्राज्य वहाँ पे स्थापित हो गया, तो धीरे धीरे ये सब के क्या होने लगा कि लोग जागने लगे, जो अवेकनिंग करने लगे, ठीक है। तो ये चीज़ जो आपकी थी, ठीक है, उसी को रेनेसां कहा गया।
उसके बाद से सेकेंड रीजन आपका इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है। हुआ ये कि सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास यूरोप की जो पॉपुलेशन थी वो बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हुई, लेकिन जितनी तेज़ी से पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुई उतनी ही तेज़ी से वहाँ पे खाने पीने के सामान और जो डेली यूजेस के सामान थे वो इंक्रीज़ नहीं हुए। तो वहाँ की गवर्नमेंट ने क्या किया कि काफ़ी सारे अमाउंट में प्रोडक्शन करना शुरू किया और जगह जगह सारे सिटी में फैक्ट्रियाँ लगानी शुरू की, कारखाने बनाने स्टार्ट किए, प्लांट लगाने स्टार्ट किए। तो धीरे धीरे सेवनटीन सेंचुरी तक आते आते यूरोप में बहुत बम्पर स्पीड से और बहुत बड़े लेवल से प्रोडक्शन तैयार होने लगा और सामान बनने लगा, हर तरीके के सामान वहाँ पे बनने लगे। और तब तक साइंटिफिक इन्वेंशंस भी काफ़ी कुछ हो चुकी थी और मशीनों से वो सामान बनते थे, तो जो दिखने में अट्रैक्टिव लगते थे और जल्दी जल्दी वो सामान बन जाते थे। तो यूरोपियों को क्या चाहिए था कि नया मार्केट चाहिए था, क्योंकि उनका जो अपना डोमेस्टिक मार्केट था वो उनके ही सामानों से भर चुका था। पूरे यूरोप में फ्रांस हो या जर्मनी हो या आपका ब्रिटेन हो, लोकल सामान जो वहाँ के थे वो भर चुके थे। तो वहाँ के जो बिजनेसमैन्स थे, ठीक है, उनको प्रॉफिट कमाने के लिए कोई नया मार्केट चाहिए था। तो उन्होंने अफ्रीका की ओर रुख किया और इंडिया, चाइना जैसे एशियन कंट्रीज़ के तरफ भी वो मुड़े। उसके बाद जो आपका थर्ड सबसे इम्पोर्टेंट रीजन है, जो यूरोप बदल करके मॉडर्न हो गया, यूरोप चेंज होकर मॉडर्न हो गया, वो था आपका नेशनलिज्म। नेशनलिज्म एक प्रकार की फीलिंग है अपने देश के लिए जो आप कंट्रीब्यूट करते हैं, अपने कंट्री को आप सबसे ऊपर रखते हैं, अपने फैमिली से भी ऊपर आप अपने कंट्री को रखते हैं, अपनी कंट्री के बारे में आप सोचते हैं। तो ये जो नेशनलिज्म थी ये यूरोप में उस टाइम कॉमन हो गई और सभी लोग, ठीक है, एक कंट्री के बारे में एकजुट होने के बारे में सोचने लगे। क्योंकि तब यूरोप में जितनी भी कंट्रीज थी वो मॉडर्न कंट्री जो हैं उस टाइप की नहीं थी, छोटे छोटे स्टेट थे, वहाँ के अलग अलग राजा थे, अलग अलग लैंग्वेज थी और अलग अलग कल्चर थी। तो इटली को यूनाइट किया गया, जर्मनी को यूनाइट किया गया, ये क्लास टेंथ में आप पढ़ेंगे इन दोनों चैप्टर्स को, यूनाइट किया गया और यूनाइट होके ये धीरे धीरे क्या बनने लगे, डेमोक्रेसी की तरफ चल दिए। ठीक है, रिपब्लिक व्यवस्था और डेमोक्रेसी की जो व्यवस्था थी उसमें ये सब आने के लिए तड़प रहे थे। तो रेवोल्यूशन किया गया, फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, रशियन रेवोल्यूशन हुआ, इंग्लैंड में रेवोल्यूशन हुआ, अमेरिका में रेवोल्यूशन हुआ और ये धीरे धीरे ये सारी चीज़ें थी डेमोक्रेटिक कंट्री आज बन गए। ठीक है, उसके बाद से अगली जो आपकी हेडिंग है वह है source of the modern period.
इसमें हमको ये बताया जाएगा कि जो भी हम चीज़ें जानते हैं, जो हम बुक में पढ़ते हैं हिस्ट्री के बारे में, वो चीज़ें हमको कहाँ से मिली, वो इन्फॉर्मेशन हमको कहाँ से मिली, हमें कैसे पता चला कि ब्रिटेन वाले या फ्रांस वाले यहाँ बिजनेस करने के लिए आए थे, उन्होंने यहाँ से बिजनेस किया, यहाँ लड़ाइयाँ लड़ी, यहाँ के राजाओं को हराया, यहाँ पे कब्जा कर लिया। ये हमें इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलता है? तो जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है उसको हम सोर्स कहते हैं। तो मॉडर्न पीरियड में जो भी चीज़ें, इंसिडेंट जो भी हुई, जो भी चीज़ें घटित हुई, जो कुछ भी हुआ, ठीक है, उसके होने का जो सबूत है या जो उसके होने का जो टेस्टिमोनियल है, ठीक है, जो प्रूफ है, वो हमें कहाँ से मिलता है? तो जहाँ से मिलता है उसी को हम सोर्स कहते हैं। तो जो पहला आपकी इसमें हेड, इसमें जो आपकी पहली हेडिंग है वो है official records of the British administration. इसमें आपको ये बताने का प्रयास किया गया है, टाइप किया गया है कि ब्रिटिश जो थे, ठीक है, उनके यहाँ प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो चुका था, तो वो किसी भी चीज़ को रिटर्न करने में, राइट करने में, रिकॉर्ड रखने में विश्वास रखते थे, ठीक है। तो उन्होंने जो भी यहाँ रूल लगाया, जो भी यहाँ पे चेंजेस किए, या जो भी यहाँ पे एक स्टेट्स को कब्जा किया, या जो भी ऑफिशियल, अनऑफिशियल या एडमिनिस्ट्रेशन के तौर पे जो भी उन्होंने यहाँ व्यवस्थाएं की, जो भी पॉलिसीज़ यहाँ उन्होंने लागू की, जो भी लॉ बनाया, ठीक है, जो भी चीज़ें की, वो उन सब का रिकॉर्ड रखते थे। क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी कोई वो अपनी कंपनी नहीं थी, वो ब्रिटेन की कंपनी थी, यहाँ पे बिजनेस करने आई थी, तो यहाँ पे उन्होंने कब्जा कर लिया। तो हर चीज़ की रिपोर्टिंग वो वहाँ ब्रिटेन में जो महारानी थी, जो क्वीन थी, उनको करते रहते थे। तो रिटर्न वे में एक रिकॉर्ड के रूप में फाइल मेंटेन करके वो भेजते रहते थे और इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज होता रहता था। तो उन्हीं सब डेटा से, उन्हीं सब ऑफिशियल डेटा से, उन्हीं सब फाइल से, ठीक है, या रिटर्न रिकॉर्ड से हमें बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलती हैं। दिल्ली म्यूज़ियम में जो नेशनल आर्काइव है, वहाँ पे ऐसे बहुत सारे आपको पेपर या डॉक्यूमेंट अभी भी रखे हुए हैं। आपको कभी मौका मिले वहाँ जाके आप इन चीज़ों को देख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर उसके बाद से आपका, फिर उसके बाद से जो अगला सोर्स है वो बुक्स है, न्यूज़पेपर एंड मैगजीन्स है। जैसे होता क्या था कि बहुत सारे लोग ब्रिटेन वालों के साथ साथ यहाँ पे आते थे, तो सारे के सारे बिजनेसमैन नहीं होते थे, सारे के सारे जो है कि सोल्जर नहीं होते थे, कुछ टीचर भी होते थे, फिलोसफर भी होते थे और मिशनरीज भी होती थी जो यहाँ पे इंडिया में आते थे यहाँ के लोगों को क्रिश्चियन बनाने के लिए। जो कॉन्वेंट वाले थे, जो फादर सिस्टम वाले थे, जो यहाँ पे लोगों को क्रिश्चियन कल्चर का यहाँ पे प्रचार प्रसार करने आए थे, एडवर्टीजमेंट करने आए थे, यहाँ के लोगों को बाइबिल पढ़ाते थे। तो उन सबने अपनी अपनी बुक्स लिखी, डिफरेंट डिफरेंट मैटर पर उन्होंने बुक्स लिखी। तो उन बुक्स से भी हमें काफ़ी कुछ जानकारियाँ मिलती हैं। कुछ ही ब्रिटिश राइटर थे, उन्होंने यहाँ इंडिया की हिस्ट्री भी लिखी उस टाइम। उस टाइम जो भी चीज़ें हुई उसकी हिस्ट्री भी लिखी। जेम्स मिल्स का नाम इसमें सबसे फर्स्ट आता है, जेम्स मिल्स। उन्होंने उन्होंने ये एक बुक लिखी थी हिस्ट्री के रूप में। बहुत सारे ऐसे राइटर्स हैं जिन्होंने बुक लिखी थी। तो उन बुक से उस टाइम के इंडिया की इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। उसके बाद से न्यूज़पेपर्स हैं। जब ब्रिटेन वाले यहाँ पे आए तो उन्होंने न्यूज़पेपर निकालना शुरू किया। जैसे कोई मैसेज फैलाना होता था, कोई मैसेज अवेयर करना होता था, क्योंकि वो उनको अपने कंट्री में न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत थी, ये उनका कल्चर था। तो यहाँ भी उन्होंने वो कल्चर स्टार्ट किया। तो बहुत सारे न्यूज़पेपर उन्होंने स्टार्ट किए। कुछ इंडियन लोग भी थे, उन्होंने भी अपना न्यूज़पेपर यहाँ पे स्टार्ट किया। जो सबसे पहला न्यूज़पेपर था जो यहाँ पे पब्लिश हुआ था वो था आपका बंगाल गज़ट। बंगाल गज़ट नाम का जो पेपर था वो सबसे पहले पब्लिश हुआ था। और इंडियन द्वारा इंडियन लैंग्वेज में जो सबसे फर्स्ट न्यूज़पेपर यहाँ पे पब्लिश हुआ था वो था आपका उदंत मार्तंड। ठीक है, देखिए आपकी बुक में दिया भी है ये इंफॉर्मेशन। 1780 में ये कलकत्ता, आज कोलकाता है तब कलकत्ता था, ये आपका पब्लिश हुआ था। लेकिन ये इंग्लिश लैंग्वेज में पब्लिश होने वाला फर्स्ट न्यूज़पेपर था। ठीक है, और हिंदी लैंग्वेज में पब्लिश होने वाला जो फर्स्ट आपका पेपर था वो था उदंत मार्तंड। ठीक है, बहुत सारे ऐसे न्यूज़पेपर थे जो हिंदी लैंग्वेज में पब्लिश हुए थे उस टाइम। ठीक है, उसके बाद से मैगजीन्स थी। कुछ न्यूज़पेपर्स के जो पब्लिशर होते थे, धीरे धीरे जब न्यूज़पेपर पॉपुलर होने लगे तो उन्होंने इसको मैगज़ीन यानी पत्रिका की शक्ल दे दी, और ये वीकली या मंथली या फिफ्टीन डेज़ पे इसके एडिशन आते रहे। तो उस ज़माने में जो भी न्यूज़पेपर था या जो भी मैगज़ीन्स हुआ करते थे उनसे हमें काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है मॉडर्न पीरियड के बारे में। जो भी आंदोलन हुए, स्ट्रगल हुए, मूवमेंट हुए, लॉ वगैरह जो भी यहाँ डिसाइड किए गए, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन हमें उस मैगज़ीन से, बुक से और न्यूज़पेपर से हमें मिलता है। उसके बाद से आपकी हेडिंग आती है आर्किटेक्चर। तो रिटर्न रिकॉर्ड के अलावा, बुक्स के अलावा, न्यूज़पेपर्स के अलावा, मैगज़ीन्स के अलावा, ठीक है, कुछ आर्किटेक्चरल यूनिट्स भी थी जिससे भी हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। जैसे आर्किटेक्चर का मतलब होता है कंस्ट्रक्शन, जो भी बिल्डिंगें उस टाइम बनाई गई, ठीक है, अधिकतर बिल्डिंग्स आपकी ब्रिटिश द्वारा ही बनाई गई, ब्रिटेन के लोगों द्वारा ही बनाई गई, ठीक है। तो वो उनका जो स्ट्रक्चर था, बिल्डिंगें जो बनी थी, तो किस मटेरियल से बनाई गई, किस आर्ट से बनाई गई, डिज़ाइन कौन सा था, ठीक है, मटेरियल कौन सा यूज़ किया गया, तो इससे भी हमें काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन जानने को मिलता है। क्योंकि उस टाइम जो चीज़ें अवेलेबल रही होंगी उन्हीं चीज़ों को लेकर के बिल्डिंग्स बनाई गई होंगी या मॉन्यूमेंट्स बनाए गए होंगे।
आज का मटेरियल यूज़ करके तो नहीं बनाया गया होगा। उस टाइम जो भी जो भी सोर्सेस अवेलेबल होगा, जो भी मटेरियल्स अवेलेबल होंगे, उन्हीं का तो यूज़ करके उन्होंने बिल्डिंग्स बनाई होंगी। जैसे पार्लियामेंट जो हमारा है, जो राष्ट्रपति भवन है, प्रेसिडेंट का जो प्रेसिडेंशियल जो बिल्डिंग है, और भी आपके गेटवे ऑफ इंडिया है, छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है, ठीक है, बहुत सारे। आज भी आप बहुत जगह देखेंगे तो अंग्रेज अंग्रेज़ों के ज़माने के, ब्रिटिश के ज़माने का ही आपको पुल मिलेगा, ठीक है, आपको पुलिस स्टेशन मिल जाएंगे, ठीक है, आपको हेड ऑफिस मिल जाएगा। तो वहाँ से भी हमें बहुत सारी जानकारियाँ, इंफॉर्मेशन मिलते हैं। आप इस फिगर में, पिक्चर में देख भी सकते हैं कि राष्ट्रपति भवन जो आपको दिखाया गया है वो ब्रिटेन वालों ने ही बनाया था। यहाँ का जो पार्लियामेंट है वो उन्होंने ही बनाया था, जो गेटवे ऑफ इंडिया है उन्होंने ही बनाया था, ठीक है। उसके बाद से आपका लास्ट में आपका है अकाउंट ऑफ ट्रैवलर्स। बहुत सारे जो ट्रैवलर्स थे, यानी घूमने घामने वाले लोग थे, वो इंडिया में आते रहते थे और आते थे तो उनमें से बहुत को डायरी लिखने का शौक़ था या बुक्स लिखने का शौक़ था। उन्होंने बुक्स भी लिखी और उस ज़माने में जो भी उन्होंने इंडिया में देखा, जो कुछ भी देखा, कल्चर देखा, ट्रेडिशन देखा, सिस्टम देखा, गवर्नमेंट देखा, मूवमेंट देखा, जो भी चीज़ें देखी, उनको उन्होंने अपने अपने बुक्स में या अपने डायरी में ज़रूर लिखा। तो जो उन्होंने लिखा उसके तहत भी, उसके हिसाब से भी हमें बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है। पुराने टाइम में मेगस्थनीज नाम का एक ये ट्रैवलर इंडिया आया था। अगर वो नहीं आता तो जो मौर्यन एम्पायर के बारे में, चंद्रगुप्त के बारे में, या जो अशोक के बारे में, या बिंदुसार के बारे में, जो भी अशोक के बारे में तो डाइमेकस आया था, चंद्रगुप्त के बारे में या मौर्यन एम्पायर के बारे में जो भी आज हम पढ़ते हैं वो शायद हमको पढ़ने को नहीं मिलता। और चाणक्य ने अगर अर्थशास्त्र नहीं लिखा होता तो मौर्यन एम्पायर की बारे में उतनी इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिल पाती जितनी आज हमारे पास है, ठीक है। तो बहुत सारे लोग ट्रैवलर्स ने लिखे अपनी चीज़ें, उससे भी हमें काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिलता है और ये हमारे लिए एज ए सोर्स भी यूज़ होता है। तो इसी के साथ ये चैप्टर आपका फिनिश हुआ। आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर इन्फॉर्मेटिव लगा, आपने इसे कुछ सीखा, तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मुझे सपोर्ट करना ऐसे ही जारी रखिए। तो हेल्थ हेल्दी रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।